जैसा कि दोस्तों आप जानते होंगे कि जो हमारे दिलों पर जिस गाड़ी ने राज किया है वो है होंडा की honda city. जैसा कि आप देख रहे हो गाड़ी देखने में बहुत ही बेहतरीन है। जैसा कि आप इसका फ्रंट प्रोफाइल देख रहे हो, देखने में गाड़ी कितनी अच्छी है। जैसा कि आप देख रहे होगे इसकी जो लाइट दी हुई है वो डी आर एल में है और कितनी अच्छी लाइट दी हुई है। जैसा कि आप देख रहे हो कितना यूनिक सा डिजाइन दिया हुआ लाइटों का। जैसा कि आप नीचे देख रहे हो फॉग लाइट दिखाई दे रही होगी, फॉग लाइट का भी डिजाइन बिल्कुल यूनिक सा दे रखा है। जो इसकी जो फ्रंट में लाइटों के साथ एक क्रोम दी हुई है ग्रिल के अंदर, वो काफ़ी अच्छी लग रही है और इसकी खूबसूरती है होंडा का लोगो बढ़ा देता है। जैसा कि आप देख रहे हो फ्रंट प्रोफाइल से काफ़ी अच्छी लग रही है गाड़ी। आइए दोस्तों मैं आपको इसका साइड प्रोफाइल और बताता हूँ। जैसा कि आप देख रहे होगे जो इसके ओ ओ आर वी एम दिए हुए हैं बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। जैसा कि आप देख रहे होगे इसमें इंडिकेटर दिए हुए हैं, बहुत यूनिक सा डिजाइन दिया हुआ है। जैसा कि आप देख रहे होगे इसके जो हैंडल है वो क्रोम में दिए हुए हैं, इसी के अंदर आपको सेंसर मिल जाता है। चारों के चारों हैंडलों में आपको क्रोम का डिजाइन दिया हुआ है। गाड़ी देखने में साइड से काफ़ी प्यारी लग रही है। जैसा कि आप देख रहे होगे जो इसके अलाई व्हील दिए हुए हैं वो भी देखने में काफ़ी सुंदर लग रहे हैं, बहुत प्यारा डिजाइन दिया हुआ है। सोलह इंची में इसके अलाई व्हील है और जो इनके टायरों का साइज है इसमें honda city में जो दिया हुआ है एक सौ पिचासी बटा पचपन आर सोलह का साइज दिया हुआ, काफ़ी अच्छा टायर साइज दिया हुआ है। जैसा कि आप देख रहे होगे आपको ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वाइपर दिए हुए हैं उनका भी डिजाइन बिल्कुल अलग सा है, एक वाइपर काफ़ी बड़ा एक छोटा सा, जिससे पूरे शीशे को कवर कर लेते हैं। देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। जैसा कि आप देख रहे होगे यहाँ आपको डोर वाइजर मिल जाते हैं, आपको ऊपर सनरूफ मिल जाता है, इसके ऊपर आपको शार्क एंटीना मिल जाता है। आइए दोस्तों मैं आपको इसका बैक प्रोफाइल और दिखा देता हूँ। जैसा कि आप देख रहे होगे पीछे से जो इसकी लाइटें दी हुई हैं उनका डिज़ाइन भी बहुत ही प्यारा दिया हुआ है। जैसा कि आप देख रहे हो कितनी प्यारी लाइटें हैं। इसमें ब्लैक की जो पियानो ब्लैक की फिनिशिंग दी हुई है काफ़ी अच्छी लग रही है। यहाँ आपको honda city की बैचिंग मिल जाती है, यहाँ होंडा का लोगो दिया हुआ है, यहाँ आई we take Z x वाला मॉडल है ये। और नीचे आपको चार सेंसर मिल जाते हैं। जैसा कि आप देख रहे होगे बम्पर में ही आपको एक लाइट मिल जाती है, ऊपर आपको डिफोगर मिल जाता है, इसी में आपको नीचे एक और ब्रेक लाइट दी हुई है, देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है।
दोस्तों यहाँ आपको फ्यूल टैंक मिल जाता है। इसकी फ्यूल टैंक की कैपेसिटी चालीस लीटर की है। ये वाला वेरिएंट पेट्रोल में है। को डोर हैंडल में ही आपको सेंसर मिल जाता है लॉक अनलॉक करने के लिए, जैसा कि आप देख रहे होगे। और आप जैसे इसके मिरर देख रहे हो, आपको इसमें थ्री सिक्सटी कैमरा और मिल जाता है, जिससे पार्किंग करते वक्त किसी प्रकार की परेशानी ना हो। गाड़ी देखने में काफ़ी सुंदर दिखाई दे रही है साइड। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे होगे, जो इसकी चौड़ाई है वो सत्रह सौ अड़तालीस एम एम है और जो इसकी लंबाई है वो पैंतालीस सौ तिरासी एम एम है और जो दोस्तों जो इसकी हाइट है वो चौदह सौ उनासी है। दोस्तों आपको इसमें पीछे थ्री सिक्सटी कैमरा और मिल जाता है, जैसा कि आप देख रहे होगे पीछे आपको चार सेंसर दिए हुए हैं। आइए दोस्तों मैं आपको इसका बूट स्पेस और दिखा देता हूं कि भाई इसका बूट स्पेस कितना है। जैसा कि आप दोस्तों देख रहे होगे इसमें काफ़ी बूट स्पेस दिया हुआ है और जो इसकी जो जो इसका बूट स्पेस है वो पाँच सौ छह लीटर में दिया हुआ है, काफ़ी बड़ा बूट स्पेस है। दोस्तों आपको इसके हैंडल में ही आपको सेंसर मिल जाता है, जैसा कि आप इसको प्रेस करोगे तो मिरर भी लॉक हो जाएंगे इसको। आइए दोस्तों मैं आपको इसकी बिल्ड क्वालिटी और दिखा देता हूँ। काफ़ी हैवी डोर दे रखा है इसका, बिल्ड क्वालिटी मेरे को काफ़ी अच्छी लग रही है इसकी। जैसा कि आप देख रहे होगे दोस्तों, इसमें आपको वन लीटर बोतल होल्डर मिल जाता है, यहाँ आपको स्पेस मिल जाता है, यहाँ आपको हैंडल को पकड़ने, खिड़की को क्लोज करने के लिए मिल जाता है। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे होगे यहाँ आपको सॉफ्ट टच मिल जाता है, यहाँ आपको ऊपर हार्ड प्लास्टिक दिया हुआ है, यहाँ आपको चार पावर विंडो मिल जाती है, यहाँ मिरर को लॉक करने के लिए, यहाँ सेंटर लॉकिंग के लिए, लॉक अनलॉक के लिए, यहाँ मिरर को एडजस्ट करने के लिए, यहाँ राइट लेफ्ट के लिए, यहाँ मिरर को क्लोज करने के लिए, यहाँ आपको क्रोम में हैंडल मिल जाता है। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे होगे यहाँ आपको बिल्कुल हार्ड प्लास्टिक मिल जाता है, जो इसकी प्लास्टिक की क्वालिटी है वो भी काफ़ी हैवी है। यहाँ आपको सॉफ्ट टच मिल जाता है, यहाँ आपको वुडन में दिया हुआ है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। जो इसके एसीओ का बोलेरो का डिज़ाइन है वो भी देखने में काफ़ी यूनिक सा लग रहा है। जैसा कि आप देख रहे होगे यहाँ आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, यही इसके कंट्रोल दिए हुए हैं। यहाँ आपको ऑटो में एसी मिल जाता है, यहाँ आपको यू एस बी मिल जाती है, यहाँ आपको दो यू एस बी पोर्ट मिल जाते हैं, यहाँ आपको स्पेस मिल जाता है, फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। यहाँ भी आपको स्पेस दिया हुआ है, यहाँ आपको दो कप होल्डर मिल जाते हैं, यहाँ भी आपको स्पेस दिया हुआ है। जैसा कि आप देख रहे होगे दोस्तों यहाँ आपको आर्म रेस्ट दिया हुआ है, काफी अच्छा है, काफी सॉफ्ट टच दिया हुआ गाड़ी में। देखने में जो इसका इंटीरियर है काफी अच्छा लग रहा है। जैसा कि आप दोस्तों देख रहे होगे यहाँ वुडन में और जो बीच कलर है और ब्लैक का कॉम्बिनेशन काफी अच्छा लग रहा है, जो इस गाड़ी की खूबसूरती को और ज्यादा इनहेंस कर रहा है। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे होगे यहीं आपको स्टीयरिंग में वॉल्यूम अप डाउन सारे कंट्रोल यहाँ दिए हुए हैं। सोर्स वॉल्यूम, होम, फोन उठाने काटने के लिए, क्रूज कंट्रोल, यहाँ से आप अपने क्रूज को सेट कर सकते हैं। यहाँ आपको पैडल होल्डर दिया हुआ जैसा कि आप देख रहे होगे है वो, वो ऑटोमेटिक में, जैसा कि आप देख रहे होगे आई वी एन टी में काफी अच्छा लग रहा है। जैसा कि इसके गेयरों का डिजाइन देख रहे होगे वो भी काफी अच्छा लग रहा है। लाइटों को एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ आपको ए सी ओ का डिजाइन दिया हुआ है, यहाँ आप इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, ज़्यादा कम करनी हो। यहाँ आपको ऑटो में लाइट दी हुई है, जैसा कि आप देख रहे हो। यहाँ इसको प्रेस करोगे इसको प्रेस करोगे तो थ्री सिक्सटी कैमरा ऑन हो जाएगा। जैसा कि आप दोस्तों देख रहे होगे देखने में काफी अच्छा लग रहा है। और आपको जो इसमें पुश स्टार्ट बटन है वो यहाँ मिल जाता है। जैसा कि आप देख रहे होगे यहाँ आपको पुश स्टार्ट बटन मिल जाता है। दोस्तों इसमें आपको चार स्पीकर मिल जाते हैं और इसमें आपको चार ई ट्यूटर मिल जाते हैं। आप देख रहे होगे यहाँ आपको टिकट होल्डर नहीं मिलता है, इसमें भी आपको मिरर मिलता है। जैसा कि आप देख रहे होगे यहाँ भी आपको मिरर मिल जाता है। यहाँ आपको ऑटोमेटिक में मिरर दिया हुआ है। यहाँ आपको लाइटें दी हुई हैं, जैसा कि आप देख रहे होगे। यहाँ आपको जो इसमें सनरूफ दिया हुआ है उसके लिए बटन दिए हुए हैं, जैसा कि आप देख रहे हो। यहाँ आपको माइक मिल जाता है। दोस्तों जो इस गाड़ी की सीटों का जो कंफर्ट दे रखा है वो काफ़ी अच्छा दे रखा है। इसमें आपको थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। जैसा कि आप देख रहे होगे मैंने अपने हाइट के हिसाब से सीट को एडजस्ट कर रखा है, मैं बिल्कुल कंफर्टेबली बैठा हुआ हूँ इसमें, बिल्कुल कंफर्ट वाली सीटें दी हुई हैं। आइए दोस्तों मैं आपको इसको स्टार्ट करके और दिखा देता हूँ। कि जैसा कि आप देख रहे होगे अब ये स्टार्ट हो चुकी है। अब आपको इसका अंदर से मीटर ऐसा मिल जाता है, जैसा कि आप देख रहे होगे। आपको अभी गाड़ी जैसे पार्किंग में है तो इसमें पी लिखा हुआ है। और जैसा कि आप देख रहे होगे tyre pressure low, check all tyre की वार्निंग दे दी है गाड़ी ने। इसमें आपको दो सौ बीस तक की स्पीड मिल जाती है। देखने में काफ़ी अच्छा जो इसका मीटर दिया हुआ है काफ़ी अच्छा लग रहा है, डिजिटल में दिया हुआ है। और दोस्तों आपको इसमें दो एयरबैग यहाँ मिल जाते हैं और दो पीछे मिल जाते हैं आपको। यहाँ आपको सीटों में मिल जाते हैं, जैसा कि आप देख रहे होगे।
दोस्तों जो इसकी सीटें दी हुई है वो हाइट एडजस्टेबल में दी हुई है, इनको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। आइए दोस्तों मैं आपको इसका पीछे से और स्पेस दिखा देता हूँ। भाई इसमें पीछे क्या क्या कितना स्पेस मिल जाता है। जैसा कि आप देख रहे होगे, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। मैंने पीछे वाली सीट को आगे वाली सीट को अपने हिसाब से एडजस्ट कर दिया था। जैसा कि आप देख रहे होगे काफ़ी अच्छा स्पेस दिया हुआ है इसमें। मेरी हाइट पाँच ग्यारह, उसके हिसाब से जो सीडान है उसमें आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं आपको लाइट मिल जाती है, आपको इसमें पीछे ए सी के ब्लोअर मिल जाते हैं, इनको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हो आपको दो पावर के सॉकेट मिल जाते हैं, बारहवीं में काफ़ी हैवी दे रखे हैं। जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ आपको वन लीटर बोतल होल्डर मिल जाता है, यहाँ आपको सॉफ्ट टच दिया हुआ है, यहाँ आपको हैंडल मिल जाता है और काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। जैसा कि आपको यहाँ देख रहे हो आपको एक क्रोम में हैंडल दिया हुआ है और यहीं आपको ट्विटर दिया हुआ है। जैसा कि आप देख रहे होगे काफ़ी अच्छा स्पेस दिया हुआ है गाड़ी के अंदर। यहाँ आपको एक और आर्म रेस्ट मिल जाता है पिछली वाली सीट पे, यहाँ आपको दो कप होल्डर मिल जाते हैं। हेड रेस्ट को एडजस्ट कर सकते हो, जैसा कि आप देख रहे होगे जो अगले वाले हैं उन दोनों को एडजस्ट कर सकते हैं और जो पीछे वाले हैं वो बिल्कुल फिक्स हैं। जैसा कि आप देख रहे होगे पीछे भी आपको तीन हेडरेस्ट मिल जाते हैं। यहाँ आपको पीछे पॉकेट मिल जाती है सीट में ही। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे होगे इसमें आपको सनरूफ मिल जाता है, देखने में काफी प्यारा लग रहा है और काफी बड़ा सनरूफ है। जैसा कि आप देख रहे हो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हो काफी हैवी बोनट दे रखा है। यहाँ आपको इंसुलेटर मिल जाता है जिसकी वजह से आपको बिल्कुल अंदर केबिन वाइज बिल्कुल ना के बराबर ही मिलती है। जैसा कि आप देख रहे होगे पंद्रह सौ सी सी में है इसका इंजन है, फोर सिलेंडर के अंदर काफ़ी हैवी इंजन है। इसमें आपको जो मैक्सिमम पावर है वो एक सौ उन्नीस बी एच पी की मिल जाती है और जो इसमें टॉर्क दिया हुआ है एक सौ पैंतालीस एन एम का दिया हुआ है। और जो दोस्तों इसकी आपको माइलेज साढ़े अठारह की मिल जाती है। दोस्तों आपने देखा होगा आज मैंने आपको honda city का पूरा वॉक अराउंड करके बताया कि भाई गाड़ी के अंदर क्या क्या खूबियां हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।